हम भूग के मारे सारे राद तड़ते रहें, बिलकते रहें, फिर भी हमको किसी ने थोड़ा सा खाना भी नहीं खिलाया एक बार क्या हुआ, हमारे गाउं में एक लेड़की के साधी थी तब हम बहुत छोटे-छोटे थे, हमारे यहां ऐसा रिवाज है, जब लेड़की का साधी फीक से हो जाता है तो सारे गाउंवले रिष्टेदार सब लोग उसको बुलाते हैं, अच्छा-चा खाना खिलाते हैं लेकिन हमारे घरवले जो थे, उनको खाने पर नहीं बुलाए थे, क्यांकि हमारी हैसे थी, हमारी आवकात ही नहीं थी हमारी पास तब जवन बहुत ज़्यादा था, मिनिममम 30 एकर से भी ज़्यादा ज़्यादा था, लेकिन फिर भी हमको सालवर अच्छे से खाने को नहीं हो रहा था हम दुसरों के बच्चे से कपड़ा नहीं पेर पाते थे, वो बच्चे जैसे रह रहते हम बच्चे से नहीं रहे पार रहे थे कि मेरी पापा को खेती करना नहीं हाता था और जो इंवेस्ट करते हैं पेशा खेती में लोग लगा के वो पेशा आमार पास नहीं होता था इसी बज़े से हमको बहुत दिकत होता था हम क्या करें सारे बच्चे इसे गाउं में क्या होता है जब साधी पंक्सन होते हैं सारे ब नहीं छोड़ते थे हम किदर भी नहीं जाते थे वास हम घर की बाहर चाड़े गड़ता थे बहुत दूख लगता था और यार हमारी घर मेर तो यहीं बनता अच्छा खाना का सहम भी जाते उनके शाथ हम भी आच्छा खाना क्या आज आए रहे इसे ही सुचते थे लेकिन ममी बोले पापा से हम तो बच्चे को लें नहीं बश्चा खर आगी मिरे बाद मामी बच्च से अच्छा कहना काके करें आजाएंगी फिर क्या हुआ वो परमिस्न दे दिए देने के बाद हम जिन्दे में पहले बार बेसरम बनके गिये थे बाइबेन सभी वह बच्चे के साथ कि हमको तो ही बिट नहीं था बच्छे किया हैं उनको तो ही बटी कैसे कि इदर कि आखाना है उनको मालूम है वो स बैटने के लिए बोलेंगे वो जान बुझे हमको इग्नोर किया उदर जाओ वो शड़ में जाओ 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 अभी नहीं दूसरे बैच में आके बैटो पर यह से हमको गुसा करके बात कर रहे थे हमको मालूम पढ़ रहा था बहुत खराब लग रहा था लेकिन क्या करें गहे तो बैसरमान क्या क्काना के लिए खाना पड़ेगा हम हैसे करके क्या किया इस साट में खड़ा हुए मोग बोलो लो उधर जाओ Luna के बेट के बैटके बॉन Krilles को आख़ने के बात हम पदेज हमको तो ब्लैंगे हम खाए खार को आगे जांबले भी खांके वापस आगे फिर दुला सेड़ से आए बो लग भी खाके उनकी गाहां को चले गए सब लग खाना खा लिया बास लास्ट में दुलन बची थी दुलन के पास हम इसे ही बैठे रहे रात बर फिर दुलन को खिला है हम सचे सारे लोग के बज़े से हमको देखने पर थे अब तो मतलब भीड क अब घम हो गया अब हमको बुला कर खिलाएंगे हम खाके घर को जाएंगे ऍनि जोलग घर बोले नहीं चल गूर चलते हैं अगो देना होता हो कशक दे हो में नहीं धेंगे तो फिर और फिर कशा करेंगे सबरों दून के इंพर श्रम रहिए यूंश्यम भी ठीवShateC suppose भाना नहीं दिया ऐसे करके सुबह हो गया सुबह हो गया वाद हम सब्सक्राइब कर दो ना सलते हैं स्कूल जाने के लिए टाइम हो जागा पर रेडियों ना है मैं बोली मैंने देख के आया है वह खाना बचा हुआ है मुझे डाल चबल बिल्कुल भी पसंद नहीं मैंने जिंदें करके सुबहार था और चाना खाकी अपया बढम गर मंठ्वा करते में इसका फेक देंगे हो गे नव खाना देंगे तो खाके चले जाए देख vibes बोली जाए मेरी मामी से, बच्च आयी क्या पुला री हम भर गे जाने केबाद मेरी मामी भूए मेरी बहुत जादा रुए माझ बोज़े से मेरी बच्चे रात भर भुके रहे कास में नहीं भेशती उचको अच्छा खाना के चक्कर में मेरे बच्चे भुके ही रहे मेरे घर में होते तो कुछ तो खा की सोते मैं क्यूं भैजी वो बहुत मतलब खुद गदोशी ठेरा रही थी मेरी पापा बोले देखा मैं बोल रहा था न मतलब हमारी बचसकों खाना नहीं देंगे नहीं तेना आजके बाद कभी भी नहीं बूचना मुझे कभी भी भैजना मां गोले ठेक या आप इस तो ही बोल रहते एसे करके वो बात गया बहुँ मेरी साधी के टाइम हो गया बहुत साल बीद गया मेरे साधी जब फिक चिवा उनकी घर बाले मुझे बुलाए खाने के लिए तब हमारी एसे तो पहुत जादा उपर आ चुगा था लाखो लाख घ जाता है तो सब तो जाते हैं तुम खाओ ना खाओ तुम एक बार जाके आ जाओ उनकी घर पर नहीं तो काल को अगर कुछ दिक्कत होगी सवस्राल में कुछ तकलिफ होगी तुमको तो लोग बोलेंगे अच्छा हुआ लड़की अच्छी नहीं थी घमंडी थी गुरूर ज आशना आजा रहे थे कि इदर लोग अगर मुठ्टि भार खाना खाने साप की जान पजल आगे मुठ्टि एच्छन नहीं देगे वह देखेंगे घर होगा या तो देंगे चाहाएगा आपकी पेट में भूक होऊ आनको फरक नहीं परता लिखना करके आपकी हैसें की वाजे ऐसे ही दुनिया चलती है